नमस्कार, कैपिटल टीवी के खास कार्यक्रम चुनावी चौसर में आपका एक बार फिर से स्वागत है। चुनावी नतीजे आ गए हैं। भाजपा, बिहार भाजपा जश्न मना रही है, लेकिन कुछ लोग पूछ रहे हैं कि आप ये जश्न क्यों मना रहे हैं? ऐसा क्या तीर मार दिया आपने जो आप पटाखे फोड़ रहे हैं, लड्डू खा रहे हैं, मिठाइयाँ बांट रहे हैं? हुआ क्या? पाँच पाँच सीट का नुकसान बीजेपी को हुआ है। पाटलिपुत्रा, बक्सर, आरा, सासाराम और औरंगाबाद की सीट बिहार भाजपा हार गई। जो चित्तौड़गढ़ था औरंगाबाद, जिस पर भाजपा को नाज था, वो सीट भाजपा हार गई। पाटलिपुत्रा की सीट कोई सोच नहीं सकता है कि बीजेपी वहां हार सकती है, वहां पर मीसा भारती चुनाव जीत गई। बक्सर में गलत सिलेक्शन कैंडिडेट का भाजपा को ले डूबा, मिथिलेश तिवारी को गोपालगंज से बक्सर भेजा गया, जीत गए जगदा बाबू के बेटे सुधाकर सिंह, लालटेन जल गया। आरा में राजकुमार सिंह जैसा प्रत्याशी, साफ सुथरा बेदाग छवि वाला काम करने वाला प्रत्याशी हार गया, तो क्या कहा जाएगा? क्या ये जश्न मनाने का मौका है? देश भर में भाजपा अपने बलबूते बहुमत नहीं पा पाई, क्या ये जश्न मनाने का मौका है? तो आखिर यह जश्न क्यों हो रहा है? देखिए, पहले आंकड़े की बात करते हैं, फिर हम आगे चलेंगे। आंकड़े क्या कहते हैं? आंकड़े कहते हैं कि जो चुनाव हुए उसमें पांच सीटों का नुकसान हो गया बीजेपी को। तो पांच सीटों का नुकसान तो हुआ है, लेकिन वोट परसेंटेज कितना घटा, ट्रैक रिकॉर्ड क्या है भाजपा का? देखिए, उन्नीस सौ छियानवे के लोकसभा चुनाव में पहली बार समता पार्टी के साथ चुनावी मैदान में उतरने वाली भाजपा बत्तीस सीटों पर चुनाव लड़ी थी, अठारह सीटों पर उसको जीत हासिल हुई थी। उसी साल पार्टी को बीस पॉइंट चौवन फीसदी का मत मिला था। इसके बाद अंठानवे में बत्तीस सीटों पर चुनाव लड़ने वाली पार्टी को बीस सीटों पर जीत हासिल हुई, मत प्रतिशत बढ़ा चौबीस फीसदी हो गया। साल निन्यानवे में भी चुनाव हुए, पार्टी उनतीस सीटों पर चुनाव लड़ी, उसे तेईस सीटों पर जीत हासिल हुई और दल को, बीजेपी को तेईस फीसदी वोट मिला। इस तरह से वोट परसेंटेज बढ़ा, लेकिन चौदह के बाद क्या हो गया? चौदह के बाद क्या हो गया? देखिए, चौदह में उनतीस पॉइंट छियासी फीसदी वोट मिला भाजपा को। सरकार बनी नरेंद्र मोदी की और पूरे देश में बीजेपी का माहौल बना। लेकिन उन्नीस में बिहार में, हम बिहार की बात कर रहे हैं, उन्नीस के चुनाव में बीजेपी का वोट प्रतिशत घट गया, ये हो गया तेईस पॉइंट फिफ्टी सेवन।
मैंने लगभग साढ़े तेईस फीसदी। और ये जो 24 का चुनाव हुआ इसमें तो हद हो गई, वोट प्रतिशत और घट गया, ये हो गया 20.52 यानी कि साढ़े बीस फीसदी। यानी 14 में जो वोट प्रतिशत लगभग तीस फीसदी था वो घटकर हो गया बीस फीसदी चौबीस में, मतलब दस फीसदी वोटों का नुकसान 14 से लेकर 24 साल में हो गया है, यानी 10 साल में 10 फीसदी वोटों का नुकसान बीजेपी को उठाना पड़ा। और पांच सीटों का तो नुकसान जिसके हम चर्चा कर चुके हैं, पांच सीटों का नुकसान भी बीजेपी को हो गया। बहुत सारी सीटें देखिएगा, जहां जहां बीजेपी जीती है वहां पे जीत का अंतर कम हो गया है। जैसे बेतिया में एक लाख छत्तीस हजार से ही जीता है संजय जायसवाल, मोतिहारी में अठासी हजार, अररिया में दो लाख, महाराजगंज में एक लाख, छपरा में मात्र तेरह हजार तीन सौ इकसठ वोट, उजियारपुर में केवल साठ हजार, बेगूसराय इक्यासी हजार, नवादा अड़सठ हजार, मधुबनी एक लाख इक्यावन हजार, दरभंगा एक लाख अठहत्तर हजार, मुजफ्फरपुर दो लाख चौंतीस हजार और पटना साहिब एक लाख तिरपन हजार। मतलब जितने भी सीटें भाजपा ने जीती है सब में जीत का अंतर लगभग घट गया है, एक आध सीट को छोड़ दे तो। तो ये जो वोट कमा है, सीटें घटी है, इसके बावजूद जश्न हो रहा है, तो इसका क्या मतलब है? देखिए, आला कमान ने इसको काफी गंभीरता से लिया है। बिहार में भाजपा का जो परफॉर्मेंस हुआ है वो भाजपा आला कमान के कसौटी पर खरा नहीं उतरा है। निगेटिव मार्किंग गई है कि सब चीज रहते हुए, नीतीश कुमार का साथ रहते हुए संसाधनों की कोई कमी नहीं, तो कमी रह गई कोऑर्डिनेशन में और प्लानिंग में, तो कहीं ना कहीं तो गाज गिरेगी ही। जो सोर्स हैं वो बताते हैं कि आला कमान ने बिहार के रिजल्ट को काफ़ी गंभीरता से लिया है और सरकार बनने के बाद दिल्ली में बिहार का भी ऑपरेशन होगा और कई बड़े विकेट गिर सकते हैं बिहार में, इसकी भी आशंका जताई जा रही है। क्योंकि जो परफॉर्मेंस है वो किसी लिहाज से भाजपा के अनुकूल नहीं है। बहुत सारी चीज़ें हुई इस बीच बिहार भाजपा में, बहुत लोग नीतीश को साथ लेने के पक्ष में थे, बहुत साथ लेने के पक्ष में नहीं थे। कैंडिडेट के सिलेक्शन में भी बहुत सारी चीज़ें हुई। फिर जब चुनाव प्रचार हुआ तो एक असमंजस का माहौल था, कौन किसको साथ दे रहा है, किसको साथ नहीं दे रहा है। काराकाट से पवन सिंह खड़े हो गए, उसको लेके कंफ्यूजन हो गया। मैसेज गया कि भाजपा ने ही वहाँ प्लान कर दिया, कुशवाहा वोटों का नुकसान हो गया। तो ये सारी चीज़ों को भाजपा कहीं ना कहीं मैनेज नहीं कर पाई, जिसका खामियाजा आप शाहाबाद के रिजल्ट में देख सकते हैं। शाहाबाद की अगर सारी सीटें बीजेपी हार रही है तो कहीं ना कहीं से पवन सिंह का फैक्टर वहां पे चला है। नाराजगी थी कि पवन सिंह को आपने टिकट क्यों नहीं दिया, उसको निर्दलीय लड़ना पड़ा।
तो ये नाराजगी थी और कुशवाहा वोट को जो लेकर जो कंफ्यूजन था वो तो था ही था। तो ये सारी चीज़ें भाजपा को कहीं ना कहीं से बैकफुट पर बीजेपी ले आई है, बिहार में ले आई है। तो होगा क्या अब? तो सब नज़र दिल्ली पर है, सारी कवायद अभी सरकार बनाने को लेकर है। सरकार बनने के बाद यकीन मानिए ऑपरेशन bjp bihar भी होगा और बहुत सारे विकेट यहाँ पर गिर सकते हैं, इसकी आशंका है। आप देखते रहिए Capital TV Bihar. आपका बहुत धन्यवाद, आपका बहुत शुक्रिया।